दोस्तों आप सभी को हमारे इस वीडियो में बहुत बहुत स्वागत। दोस्तों मैं शिवम अपने यूट्यूब चैनल technical shivam पे स्वागत करता हूं। दोस्तों आज इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताने वाला हूं कि जब अपने मोबाइल फोन की बैटरी एंड performance setting को ओपन करते हो और वहां पे जब आप सेटिंग पे यहां पे क्लिक करते हो तो यहां पे आपको एक ऑप्शन देखने को मिल जाता है, turn off mobile data when device is locked, यानी कि इस ऑप्शन से क्या होता है और इसे यहाँ पे कैसे यूज कर सकते हो और आपके मोबाइल फोन के लॉक स्क्रीन पर क्या परिवर्तन पड़ेगा, वही मैं आपको पूरा डिटेल्स में बताने वाला हूं। तो चलो दोस्तों आज का वीडियो कर लेते हैं स्टार्ट। वीडियो स्टार्ट करने से पहले हमारी एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर ऑन कर लें। अब यहाँ पे आपको करना क्या है, अपने मोबाइल फोन के अंदर आपको सेटिंग ओपन करना है। वहां पे आपको देखने है, यहाँ पे देखने को मिलेगा बैटरी एंड performance setting, आपको इस पे क्लिक करना है। या दोस्तों आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा, आपको यहाँ पे बैटरी यहाँ पे आपको देखने को मिलेगी सिक्योरिटी सेटिंग, आपको सिक्योरिटी सेटिंग पे क्लिक करना है। जैसे आप सिक्योरिटी सेटिंग पे क्लिक करते हो आपके सामने इस तरह का ऑप्शन आ जाएगा। यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा बैटरी, आपको इस पे क्लिक कर देना है। जैसे आप बैटरी पे क्लिक करते हो आपके सामने वही पेज ओपन होकर आ जाएगा। उसके बाद यहाँ पे देखने को मिलता है आपको सेटिंग, आपको इस पे क्लिक करना और यहाँ पे ये ऑप्शन आपको देखने को मिल जाता है। तो इस ऑप्शन से होता क्या है वो मैं आपको बताने वाला हूँ। तो इस ऑप्शन से ये होता है कि यहाँ पे देखने को मिल जाता है turn off mobile data when device is lock, यानी कि यहाँ पे जैसे ही आपका मोबाइल फोन लॉक हो जाएगा यहाँ पे आपका डाटा भी ऑफ हो जाएगा। अगर यहाँ पे आप इसके अंदर किसी भी ऑप्शन को चूज करके रखते हो, जैसे मैं यहाँ पे पांच मिनट को चूज कर लेता हूं। अब इसका मतलब क्या हो गया कि जैसे दोस्तों आप हमारा मोबाइल फोन लॉक हो जाएगा उसके पांच मिनट बाद हमारा यहाँ पे डाटा भी ऑफ हो जाएगा। इस सेटिंग से ये होता है कि जैसे आप अपने मोबाइल फोन को लॉक करके डाल लेते हो और अपने मोबाइल फोन का डाटा बंद करना आप भूल जाते हो, उसे ऑफ नहीं करते हो, तो यहाँ पे आपका मोबाइल फोन लॉक होने के पांच मिनट बाद यहाँ पे आपका डाटा बंद हो जाएगा और ऐसे आपका बैटरी भी बचेगा और यहाँ पे आपका डाटा भी बचेगा। तो इस सेटिंग को ऐसे आप यूज कर सकते हो। अगर यहाँ पे चाहते हो दस मिनट या आधा घंटे बाद या नेवर, यानी कि कभी नहीं, तो आप नेवर पे क्लिक कर सकते हो। ये दोस्तों आपका इस सेटिंग कभी भी आपके होम स्क्रीन के लॉक स्क्रीन पर काम नहीं करेगा। तो अगर आप चाहते हो कि ये सेटिंग हम यूज करना चाहते हैं तो अपने हिसाब से यहाँ पे चूज कर सकते हो। तो ऐसे अपने मोबाइल फोन के अंदर इस सेटिंग को यूज कर सकते हो। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। इस वीडियो के लिए इतना ही। वीडियो पूरा देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।